नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. आपको पता है कि झारखंड में महागठबंधन की सरकार बन गई है। झारखंड में महागठबंधन एकजुट था, बिल्कुल इंटैक्ट था, लेकिन जो एनडीए था उसमें बिखराव आ गया था। बीजेपी अकेले पड़ गई थी चुनाव मैदान में, उसके सारे सहयोगी दल उससे अलग हो गए थे सीटों की संख्या को लेकर। लेकिन महागठबंधन एकजुट था और उसका फायदा भी मिला। झारखंड में महागठबंधन की सरकार बन गई है, हेमंत सोरेन वहां के मुख्यमंत्री बन गए हैं और सत्ता और सरकार में वहां कांग्रेस और आरजेडी भी शामिल है। आरजेडी का एक विधायक जीता, फिर भी उसे मंत्री बना दिया गया है और कांग्रेस पार्टी के भी चार मंत्री बनेंगे। और कहा जा रहा है कि महागठबंधन को एकजुट रखने में लालू यादव ने अहम भूमिका निभाई थी। लेकिन झारखंड में महागठबंधन को जो सफलता मिली है उसका असर बिहार में भी महागठबंधन पर पड़ने लगा है, दिखने लगा है। और अभी से कांग्रेस पार्टी ने दबाव बनाना शुरू कर दिया है आरजेडी के ऊपर। कांग्रेस पार्टी को लगता है कि झारखंड में जो सफलता मिली है उसको इस वजह से मिली है कि समय से सीटों का बंटवारा हो गया और चुनाव की तैयारी करने के लिए पूरा समय मिल गया। तो कांग्रेस चाहती है कि इस बार लोकसभा चुनाव की तरह आखिरी समय में सीटों का बंटवारा न हो। छः महीना पहले कांग्रेस पार्टी ने सीटों की संख्या बता देने का अल्टीमेटम दिया है, यानी कहा है कांग्रेस पार्टी ने कि छः महीना पहले कौन कहाँ से लड़ेगा, किस सीट पर लड़ेगा, किसको कितनी सीटें मिलेंगी, ये तय हो जाना चाहिए ताकि तैयारी पूरी हो सके और सही उम्मीदवार का चयन हो सके। तो आप मानकर चलिए कि कांग्रेस पार्टी झारखंड में मिली सफलता से काफ़ी उत्साहित है और वो बिहार में भी आरजेडी पर दबाव बनाना चाहती है। आपको पता है कि महागठबंधन में पहले से ही घमासान चल रहा है। जीतन राम मांझी, मुकेश सहनी लगातार तेजस्वी यादव के नेतृत्व पर सवाल उठाते रहे हैं, लेकिन तेजस्वी यादव बिल्कुल उनके नाराजगी और मांगों से बेपरवाह दिखते हैं। आज भी तेजस्वी यादव झारखंड में हेमंत सोरेन की शपथ समारोह से भाग लेने के लिए गए थे। पटना पहुंचते ही पत्रकारों ने जब उनसे सवाल पूछा कि जीतन राम मांझी ने अल्टीमेटम दिया है कि 30 दिसंबर तक कोऑर्डिनेशन कमेटी का गठन हो जाना चाहिए, इसका जवाब तेजस्वी ने टाल दिया और कहा कि ऐसी बातें होती रहती हैं। जाहिर है कि जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी की कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की मांग को ज़्यादा अहमियत तेजस्वी यादव नहीं दे रहे हैं, यानी बिल्कुल बेपरवाह दिख रहे हैं अपने घटक दलों के नेताओं की मांग से, उनकी नाराजगी से। और दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी ने दबाव बनाना शुरू कर दिया है अभी से कि भाई अभी आप बता दीजिए कि कितनी सीटें आप देंगे, कौन सी सीट देंगे, ताकि हम अभी से तैयारी शुरू कर दें। आपको पता है कि पिछले विधानसभा चुनाव में आरजेडी के साथ नीतीश कुमार की पार्टी थी और नीतीश कुमार की वजह से कांग्रेस पार्टी को उम्मीद से ज़्यादा सीटें मिली थी और उम्मीद से ज़्यादा सफलता भी मिली थी। यानी 40 सीटों पर कांग्रेस पार्टी लड़ी थी और उसे 27 सीटें जीतने में कामयाबी मिली थी। कांग्रेस वही परफॉर्मेंस दोहराना चाहती है। हालांकि इस बार नीतीश कुमार उसके साथ है नहीं, इसलिए उसे डर सता रहा है कि आरजेडी की तरफ से उसे इस बार इतनी सीटें दी जाएंगी या नहीं। तो कांग्रेस पार्टी ने पहले से ही अपना पैतरा देना शुरू कर दिया है और कांग्रेस पार्टी ने आरजेडी को खबर भेजी है कि आप छः महीना पहले ही बता दीजिए कि कितनी सीटें देंगे, कहाँ के सीटें देंगे, ताकि हमारी तैयारी अभी से शुरू हो जाए। आपको पता है कि अक्टूबर नवंबर महीने में चुनाव होना है, अब समय भी ज़्यादा नहीं है। तो कांग्रेस पार्टी चाहती है कि अब दो तीन महीने के अंदर ही तस्वीर साफ हो जानी चाहिए। वैसे जो भी बाकी घटक दल हैं, उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी है रालोसपा, हम पार्टी है जीतन राम मांझी की, और सन ऑफ मलाह की पार्टी है वीआईपी पार्टी, सभी सीटों की अधिक से अधिक संख्या को लेकर अड़ेंगे आखिरी समय में, तय है। और ऐसे में कांग्रेस पार्टी को डर सता रहा है कि कहीं बाकी घटक दलों के दबाव में आकर तेजस्वी यादव उनके सीट न घटा दें, इसलिए कांग्रेस पार्टी ने अभी से दबाव बनाना शुरू कर दिया है। लेकिन तेजस्वी यादव बिल्कुल बेपरवाह दिख रहे हैं सहयोगी दलों के दबाव से, उनकी नाराजगी से, उनकी मांग से। और सबसे बड़ी बात है कि तेजस्वी यादव के इस स्टैंड से उनके समर्थक बेहद खुश हैं। तेजस्वी यादव के जो समर्थक हैं, जो वोटर हैं, वो मान रहे हैं कि तेजस्वी यादव के जरिए ही लड़ाई लड़ी जा सकती है। बाकी जो घटक दल हैं, कांग्रेस पार्टी हो या वीआईपी पार्टी, जीतन राम मांझी की पार्टी या फिर उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी, किसी में दम नहीं है। तेजस्वी यादव को अकेले ही चुनाव मैदान में उतरना चाहिए, पूरे दमखम के साथ सभी सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए। तो तेजस्वी यादव बिल्कुल बेपर, बेपरवाह दिख रहे हैं अपने घटक दलों के नेताओं की नाराजगी से, और उनके समर्थक उनके साथ खड़े दिख रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात है। तो मान कर चलिए कि तेजस्वी यादव के जो समर्थक हैं, लालू यादव के विकल्प के रूप में तेजस्वी को देख रहे हैं। उन्हें लगता है कि तेजस्वी यादव लालू यादव की तरह पार्टी को आगे बढ़ा सकते हैं, अपने दमखम पर बिहार में सरकार बना सकते हैं। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन सिटी पोस्ट के लिए बहुत अहमियत रखता है।